तो और को लेकर उन्होंने का कि यह अर्मी की शिक्रस निए थी बल्के वो पॉलिटिकल के से कुछ गुछ गुआ थे जिसकी वजह से वह जो हार थी जंग में वह हुई है तो अन्होंने यानि ऐनी आर्मी को सवाकी से बड़ा यहां पर बैठे थे उनकी वजह से 71 में जो कुछ हुआ आप इससे कहां तक एगरी करेंगे देखिए इंटरनेट के जमाने में आप इस तरीके से लोगों को बेवकोफ नहीं मना सकते हैं आज की दायर मुझे याद है एक वीडियो है आपके बूर प्रदान मंतरी बुट्टो साब का इसके अंदर एक जनलिस्ट ने सवाल पूछा कि बुट्टो साब आपने इतनी जल्दी शिमला मुहायदे पर क्यों साइन कर लिया जिसके अंदर ये था कि अब यूएन करारदातों से हट कर अब शिमला महुट समझोदे के तहर कश्मीर का मसला डील किया जाएगा तो एक सहाफी ने इस तरीके का सवा पूछा भुट्टो से तो भुट्टो ने बोला कि मेरे कंदे के उपर बहुत बड़ा भोज था मेरे को 90 हजार से ज्यादा फौजियों को भारत के प्रिजनर और प्रिजनर और वार कैम से चुड़ाना ये मेरे लिए एक बहुत बड़ी प्रायर्टी थी तो या तो वो प् हुए इनको पार कराने में छे महीने का फूरा टाइम लगा तो यह सारे रिकॉर्ट मौजूद है तो बाजवा साब कहा रहे हैं कि वह 93,000 नहीं थे 35,000 थे 45,000 थे जो भी उन्होंने फिकर किया तो यह किसको बेफू बना रहे हो यार आज के जमाने में चीजे नहीं चुकत कापी मिलेगा और तब इनको शाहित पता लगेगा कि कितना जमाना बदली हो गया है जब यह किसी जमाने में फाक्ते उडाया करते थे तब से लेकर आज तक बहुत कुल बदली हो गया अब एक्स्क्यूज में अब जहां तक वह बात जो बाजवा जी ने कही वह मैं आपने पूरी ने कही मैं पूरी कह देता हूं बाजवा साथ ने ये कहा कि इंडियन आर्मी बहुत सारे इंसानी हुकों की खिलाव वर्जी करती है लेकिन उसके ओपर कोई तन्खीद नहीं हो दी है लेकिन यहां पर तन्खीद बहुत होती है क्योंकि वह पॉलिटिक्स में मुलब सारी डिमोक्रेसी फिरी पुरेस्की आ जाती है हमारे यहां पर है जो मलें एमपी है वह अपने दम पर वोट लेके आता है उसके पीछे ना आई-बी होती है ना रॉति है मिलिटरी डेलिजेंस होती है और ना पौज होती है और उसकी जवाब देहिए डारेक्ली डारेकली आवान कि दर्वारी होती है अगर और देखें हरे मेक्मे में डंदे लोग होते हैं खराब लोग होते हैं और ऐसी कोई कारवई अगर कोई कर दे तो यहां पर इंडिया में बहुत बवाल मत जाता है रोड जाम हो जाते हैं बहुत बड़े मजाहरे हो जाते हैं और जीना मुश्किल हो जाता है MLA MP का घर से निकलना मुश्किल हो जाए और ऐसे वाक्यात हुए हैं तो अगर कोई ऐसी कारवाई होती है तो इंडिया के अंदर बहुत तेजी से उस सैनिक अधिकारी या पैरा मिलिटरी का कोई ऑफसर है उसके खिलाफ कारवाई होती है आप पिछले 30-40 साल के अगवार उफा के देख लीजिए आप रिसर्च कर लीजिए कितने यूमन राइट वाइलेशन केस इंडियन आर्मी के रिपोर्टर है और उनके उपर क्या कारवाई हुए लोग तिहार जेल में गए लोगोंने सजाएं काटी है लोगों की पैंशन और कैशियर हुए है कुछ लोग अभी आज भी जेल में तो यहां पर यह बचना बहुत मुश्किल है यूम आप लोग एमने जिसको कहते हैं वो लोग जवाब दे ही है उनकी और यह डिमोक्रेसी है यहां पर आप बच नहीं सकते आप छुट नहीं सकते यह पाकिस्तान नहीं है कि आप 10,000 लोगों को डिसेपियर करा दें बलुचिस्तान में और वहां की एक भी खबर आपके किसी भ जवाब दे ही ना हो सिंद में आपकी दैसतगर्दी शर्याम चले लेकिन उसकी जवाब दे ही ना हो तो यह पाकिस्तान में हो सकता है इसलिए जनल बाजवा में को कई वार तरस आता है इन लोगों के उपर कि इन लोगों को तरसल इनकी भी गलती नहीं कि सोच में कि सकते कि आठीज अच्छाए ऐसी उन्हेयलगाय है क्वित तहअन यहां और यहां अच्छा धेंग। झाला बसकता है यह इंडियन आर्मी यहना करती हो और एसा नहीं हो सकता रहें और हम चोर हो सकता हैं कि ना ही छोर नजर आते हैं यह कि यह वाला सिंड्रोम है जर्णत साब भी रिटायर्मेंट के बाद आए वोप वो काफी रिसर्च करें पढाई लिखाई करें और तब उनको समझ में आएगा कि वो जो स्टेटमेंट उन्होंने जो जो कल जिस किताब का जिक्र कर रही है जिसमें वो एक लीवाप होती करने क कि कोशिश कर रहे हैं वो इतना गलत कर रहे हैं और मेरे को एक और चीज़ से हरानी होती कि पाकिस्तानी वागए बहुत बढ़े देवकूफ है क्या वाई सेविंटी वन की लड़ाई को आपने कहा कि यह पॉलिटिकल फेलियर था मिलिटरी फेलियर नहीं था अरे भाई मुल्क का राश्पर्ति प्रेशिडेंट कौन था अब यह तो बताएं आपने बड़े प्यास है और बड़े मासूं सा चैरावना की बोल दिया कि जी तो पॉलिटिकल फेलियर था मिलिटरी फेलियर नहीं था अरे पॉलिटिकल फेलियर था तो हो भी तो आप ही चला रहें आप हैरानी चा'll फेलिबयू को पार्स का ओर ए कि नहीं ऐसक्का तुम उती करता हैं और ही कँ बंद करता है कि जू में तर बडाले और इसे रखा जाए प्रिजर दुनियी आजा शेल फेलिक अपर जो इसे नहीं एंसा नहीं है लोग समझदार हैं थने भी बेवकूफ नहीं है और मेरा नहीं ख्याल कि कल के उनकी बात से के ये पालिटिकल फेलियर था और आर्मी के कोई कसूर नहीं था उस पे लोग मान गए होंगे क्योंके अब लोगों को हिस्ट्री का पता है लेकिन लास्ट में मैं आप से ये पूछ से कर दी क्योंकि 75 साल से तो कुछ कर नहीं पाए हैं आप लोग एक इंच भी नहीं ले पाए तो अब यह कहना कि क्योंकि गवर्मिंट नहीं कहरी इसलिए हम बैठे हुए वहना गर्मिंट कहेंगी तो ले लेंगे तो यहां पर आपको लगता है कि इतने कमजोर लोग बैठ अगर वह सही डारेक्शन में हमला करते तो बंगलादेश भी आजाद हो जाता और पाकिस्तान भी शाहिद आजाद हो जाता तो यह तो रही बात जो हमारी सलाहियत है एक इंच से ज्यादा जमीन को कबजा करने की और आपको मैं या दिला दू अर्दू जी जो 1965 की जंग के आप जैजन मनाते हैं मनाते हैं अगर आप इंटरनेट पर सर्च करें तो पांस्ट स्क्रे किलो मीटर इंडिया की जबी पाकिस्तान की पॉज ने कब्जाई थी और इंडिया ने पाकिस्तान की 15arnos Leakका की जमीन कब्जाई थी वह अमेरीकन और रचेट मेंदे के तह під हमको व वो वापस ना करते तो अभी हम शायद मजफराबाद के बहुत नजदीक बैठे होते हैं तो यह तो रही बात हमारी काबलियत की और जहां तक जरनल साब का सवाल है जन्होंने बोला कि हम प्योके पर खब्दा कर देंगे अगर जरूरत पड़ी तो इसमें कोई दोराई नहीं हैं हम बिल्कुल कर भी देंगे लेकिन उनको यह बोलने की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि हमारे डिफेंस मिनिस्टर राज्ञास सिंग ने इसी तरीके के किसी इवेंट में ये कहा कि प्योके हमें लेना है और हमारा पार्लियमेंट का रिजूलूशन है कि हमें पाकिस्त एक पाइस्मान के कब्रेंसे आजाद कराना है यह हमारा फार्लियमेंट का एक मौकप है इसमें कोई गलत बात नहीं है कि тов니다 b bump बनाके और वहां तो तो यह आपको चीज़ समझनी चाहिए बट एंटर सेम टाइम इसको कॉंटेक्स्ट में देना बहुत जरूरी है कि हमारे प्रहाननंत्री नरेंदर मोदी ने ये कहा है कि लडाई का जमाना नहीं है ये जमाना तजारत का है पीस का है और लडाई के दिन लग चुके हैं युक् को फेमस स्टेटमेंट एस सी ओ के दौरान उजबेकस्तान में दिया था और उसके बाद इसको